तीन गतियां शास्त्रों में कही गई हैं। कौन कौन सी? धन की पहली गति है उसको सत्कर्म में लगा देना, दीनहीन की सेवा में, गैया मैया की सेवा में, श्रीमद् भागवत की सेवा में, यज्ञ की सेवा में, जहां भी कोई अच्छा कार्य हो रहा हो सत्कर्म में लगा देना, ये धन की पहली गति है। धन की मध्यम गति जो है वो है उपभोग कर लेना, अपने सुख के लिए साधन जुटाना और अपने सुख सुविधाओं में धन को खर्च कर देना, ये धन की मध्यम गति है। और जो ना अपने धन को दान करता है, ना अपने धन का उपभोग करता है, उसके धन की तीसरी गति हो जाती है, अथवा वो नाश हो जाता है। तीसरी गति है नाश हो जाना। जैसे मधुमक्खी शहद इकट्ठा करती है पर उसका इतना अधिक मोह उसमें होता है कि स्वयं में उसका आस्वादन नहीं करती, पीती नहीं है, ला ला करके छत्ते में रखती जाती है, छत्ते में इकट्ठा करती जाती है। एक दिन कोई भीलनी आती है, कोई भील आता है, मधुमक्खियों को या तो मार डालता है या भगा देता है, सारी शहद लेके चला जाता है। उसी तरह जो केवल संग्रह करने में लगा है, न दान करता है न उपभोग करता है, उसके धन की तीसरी गति हो जाती है, भैया कोई ना कोई उसको छीन ले जाएगा, डॉक्टरों में जाएगा, यहां वहां बर्बाद हो जाएगा, या बच्चों की बुद्धि खराब करेगा तो वो व्यसन में फैशन में यहां वहां उड़ाएंगे। इसलिए भगवत कृपा से जो मिला है उसको सत्कर्मों में लगाओ, उसके बाद अपने उपभोग में भी लगाओ। ऐसा नहीं कि केवल दान ही कर दो। व्यक्ति कई ऐसे होते हैं कि स्वयं भी नहीं खाते, अपने उपभोग में लगाओ और फिर जो है उसको कुछ बचा करके आगे धन बढ़ाने में लगाओ। अपने कमाए हुए धन को पांच हिस्सों में बांटना चाहिए। बहुत सुंदर जो है उपदेश यहां श्री शुक्राचार्य जी ने राजा बलि को कहा कि अपने कमाए हुए धन को कहां कहां खर्च करना चाहिए और कैसे उसका बंटवारा होना चाहिए। अब धन की बात आ गई है तो बता देते। धर्माय यशसे अर्थाय कामाय स्वजनाय च पंचधा विभजन वित्त मिहामूत्र च मोदते। धन कमाई जितनी हो उसके पांच हिस्से करो। पहला हिस्सा धर्म में लगाओ, एक हिस्सा अपने यश की वृद्धि के लिए, जिससे हमारा यश बढ़े, समाज में प्रतिष्ठा बढ़े।
तीसरा हिस्सा धन का जो है वो और धन वृद्धि के लिए, भाई और धन भी तो आना चाहिए। एक हिस्सा धर्म में, दूसरा यश प्राप्ति के लिए, तीसरा धन वृद्धि के लिए, चौथा हिस्सा अपने उपभोग के लिए, और पांचवा हिस्सा जो है वो स्वजन संबंधियों के सहयोग में, उनके यहाँ कोई कार्यक्रम है उसमें उपहार देना, सहयोग पहुंचाना, तो स्वजनों की व्यवस्था में। इस तरह से अपने धन को पांच हिस्सों में बांटना चाहिए। ये श्रीमद् भागवत में श्री शुक्राचार्य जी राजा बलि को कह रहे हैं। धर्माय यशसे अर्थाय कामाय स्वजनाय च पंचधा विभजन वित्त मिहामूत्र च मोदते। तो अब आप विचार करिए, जिस किसी व्यक्ति ने ये हॉल बना है तब सहयोग किया होगा, कुछ दिया होगा, तो क्या उसका पुण्य कभी समाप्त हो सकता है? यहाँ लगातार सत्संग होता है, लगातार भगवान की कथा होती है, अनेक साधु संतों के चरण पड़ते हैं। अभी जिस समय लक्ष्मी नारायण यज्ञ चल रहा था तो भक्तजन तो खूब आ ही रहे थे। वृंदावन के कितने संत महंत पधारे, विद्वत संगोष्ठी हुई, बड़े बड़े संत आए, इतने संतों के चरण पड़ते हैं, लगातार भक्तों के चरण पड़ते हैं, इतनी कथाएं यहां होती हैं। तो इसमें जिसने अपना धन लगाया होगा वो इस लोक में रहे या मरने के बाद वहां चला जाए, क्या उस धर्म की कभी समाप्ति होगी? लगातार उसको मिलता रहेगा। आपने वाटर प्लांट लगवा दिया, कब तक गैया माता पानी, गौ माता पानी पीती रहेगी और गौ माता को पानी मिलता रहेगा। भैया वहां जो गरीब लोग रह रहे हैं, झुग्गी बना करके बेचारे जो लेबर में काम कर रहे हैं, निर्माण में काम कर रहे हैं, अब उन लोगों को पानी मिलता रहेगा। कितने दिनों तक वो व्यवस्था चलती रहेगी, तो वो पुण्य आपके खाते में जाता रहेगा कि नहीं? इसी तरह जीवन में कुछ सत्कर्म के कार्य अवश्य करने चाहिए ताकि भैया हमें उसका लाभ प्राप्त होता रहे, क्योंकि हम अपने लिए तो सब करते हैं, पर जो दूसरों के लिए करें। और इस वृंदावन में आकर तो एक पैसा भी आपने दान कर दिया तो वह अनंत गुना हो जाता है, क्योंकि यहां किया हुआ दान, यहां किया हुआ सत्कर्म, यहां किया हुआ नाम जप, यहां कथा सुनी हुई कथा, उसका फल अनंत गुना हो जाता है।